नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। आज आपके आगे लेके आ गए हैं Toyota Urban Cruiser top end variant का एक डिटेल्ड वॉक अराउंड। दोस्तों, काफ़ी दिनों से मैं इसे चला रहा हूँ और Toyota मोटर्स इंडिया ने ये गाड़ी मुझे प्रोवाइड कराई है। आज देखते हैं और आपको भी दिखाते हैं कि आखिर टॉप वेरिएंट के अंदर क्या-क्या चीज़ इस गाड़ी के अंदर प्रोवाइड करा दी गई है। एंड में आपको अपना वर्डिक्ट भी बताएंगे कि क्या ये गाड़ी आपको कंसिडर करनी चाहिए या फिर नहीं। बाकी इस गाड़ी के ऊपर कई सारे वीडियोस आने वाले हैं या आ चुके हैं चैनल पे। पूरी एक प्लेलिस्ट बनी हुई है Toyota Urban Cruiser 2022 के नाम से, तो आप चाहें तो उस प्लेलिस्ट में सभी चीज़ों की डिटेल्स ले सकते हैं। वीडियो के वॉक अराउंड को शुरू करने से पहले बता देता हूँ दोस्तों, ये sub four metre SUV segment की गाड़ी है और सबसे ज़्यादा क्राउडेड सेगमेंट अगर कोई है इंडियन मार्केट के अंदर तो वो यही सेगमेंट है। अराउंड अराउंड दस गाड़ियाँ आती हैं इस सेगमेंट में और कहीं ना कहीं हर ब्रांड कोशिश कर रही है कि इस सेगमेंट के अंदर एक प्रोडक्ट ज़रूर रखा जाए। कुछ मेंशन कर देता हूँ यहाँ पे नाम, तो एक तो इसकी कज़न मारुति विटारा ब्रेजा, उसके अलावा Tata Nexon, Mahindra X U V three hundred, Nissan की मैग्नाइट और साथ ही रेनो की काइगर, ये कुछ स्पेशल मेंशन्स हैं। उसके अलावा Hyundai की वेन्यू और किया की सोनेट भी इसी सेगमेंट में कम्पीट करती हैं। उसके अलावा दोस्तों होंडा की डब्ल्यू आर वी, हालांकि वो एस यू वी नहीं क्रॉसओवर टाइप गाड़ी है, बट वो भी इसी सेगमेंट के अंदर फॉल करती है। तो चलिए देखते हैं क्या-क्या चीज़ प्रोवाइड कराई गई है। सबसे पहले बात करते हैं फ्रंट की, साइड की, रेयर की और फिर चलेंगे इंटीरियर की तरफ। तो दोस्तों फ्रंट में आ जाते हैं तो सबसे पहले तो आपको ये इम्पोजिंग ग्रिल देखने को मिलेगी जो कि Toyota के बैज के साथ आती है और नीचे इसमें क्रोम की अंडरलाइनिंग कर दी गई है। दोस्तों एक ग्रेश टाइप की फिनिश में ये ग्रिल दी गई है और काफ़ी अच्छी ये ग्रिल एक अपनी स्टैंड बना देती है। नीचे आ जाते हैं तो दोस्तों यहाँ पे टेम्परेरी नंबर लगा हुआ था, माफ़ी चाहूँगा उसके मार्क्स अभी तक हटे नहीं हैं। नंबर प्लेट आप यहाँ पे प्लेस कर सकते हैं। यहाँ पे आपको दी गई है एयर डैम और सिल्वर कलर में आपको स्किड प्लेट देखने को मिलती है। उसके अलावा दोस्तों ग्रिल के साइड्स में आप देखेंगे तो दोनों ही साइड आपको क्रोम फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी जो कि ग्रिल को कनेक्ट करती है। अब आ जाते हैं अपने हेडलैम्प्स की तरफ। तो यहाँ पे आप देखेंगे डुअल प्रोजेक्टर एलईडी हेडलैम्प्स और हेडलैम्प्स के अंदर भी यहाँ पे क्रोम का यूसेज किया गया है। साथ ही बात करें तो एलईडी डीआरएल्स एल शेप में देखने को मिलते हैं और नाइट ड्राइव रिव्यू ज़रूर देखिएगा इस गाड़ी का। ओवरऑल लाइटिंग रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है, दोनों ही एलईडीज़ के अंदर है। नीचे आ जाते हैं तो फॉग लैम्प सराउंड में हनीकॉम्ब डिज़ाइन का यूसेज, यहाँ पे क्रोम का सराउंड और फॉग लैम्प्स भी आपको एलईडीज़ के अंदर ही दिए गए हैं। बोनट की तरफ लेके आता हूँ तो दोस्तों मिनिमलिस्टिक डिज़ाइन के साथ ये गाड़ी आ रही है। ये जो आप क्रोम लाइनिंग देख रहे हैं इस पे यहाँ से शुरू होती है इसकी लाइन और बिल्कुल बोनट के एज तक एक फॉर्मेशन बनती है।
ओवरऑल फ्रंट लुक के हिसाब से गाड़ी काफ़ी अच्छी है, आप देख सकते हैं इस टाइम। और अब आ जाते हैं इस गाड़ी की साइड लुक की तरफ। दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे फॉग लैम्प के जस्ट नीचे, तो यहाँ से क्लैडिंग स्टार्ट होके पूरे व्हील अराउंड की तरफ जाती है और गाड़ी में 360 डिग्री क्लैडिंग से कवर किया गया है। यहाँ पे आप देखेंगे तो सेंटर में Toyota की बैजिंग के साथ आपको मिलेंगे diamond cut alloy wheels. Tyre size की बात करें two one five sixty R sixteen का यहाँ पे टायर साइज़ दिया गया है। अब आ जाते हैं ऊपर स्टैंड्स की तरफ। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो एसयूवी टाइप स्टैंड्स के साथ ये गाड़ी आती है, जैसा कि ये इसकी सेगमेंट ही दर्शाती है कि ये एक मिनी एसयूवी सेगमेंट की कार है। अब दोस्तों जो कलर मैं आपको दिखा रहा हूँ डुअल टोन फिनिश के अंदर आ रहा है। ऊपर से ये गाड़ी ब्लैक में फिनिश करी गई है और नीचे से ब्राउन बॉडी कलर के अंदर फिनिश्ड है। ORVM की तरफ आएंगे तो ORVM के ऊपर आपको टर्न इंडिकेटर देखने को मिल जाता है और डोर हैंडल्स की तरफ आ जाते हैं तो रिक्वेस्ट सेंसर यहाँ पे दे दिया गया है। बी पिलर आप देखेंगे तो अगेन ब्लैक एंड है और ऊपर आप रूफ की तरफ देखेंगे तो एक तो सिल्वर कलर में यहाँ पे रूफ रेल्स लगाई गई हैं, उसके अलावा आपको पियानो ब्लैक रूफ देखने को मिलेगी। और पीछे आ जाते हैं तो दोस्तों सी पिलर अगेन यहाँ तक आपको पियानो ब्लैक में देखने को मिलता है और यहाँ पे एक छोटा सा पार्ट फाइबर का लगा दिया गया है। यहाँ पे आ जाते हैं तो लेफ्ट साइड में आपको फ्यूल फिलर कैप देखने को मिलेगा। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं रेयर डिज़ाइन की और रेयर में क्या क्या चीज़ें प्रोवाइड कराई गई हैं उस चीज़ की। तो सबसे पहले नीचे से स्टार्ट करते हैं क्योंकि जनरली हम आपको ऊपर से दिखाते हैं। तो यहाँ पे अगेन सिल्वर कलर में स्किड प्लेट, बाकी क्लैडिंग वाला ब्लैक फिनिश यहाँ पे भी दिया गया है। माफ़ी चाहूँगा थोड़ा सा गंदा हो गया, अभी जस्ट गाड़ी आपके लिए वॉश कराई थी। एक, दो, तीन और चार, चार पार्किंग सेंसर्स हैं यहाँ पे। नंबर प्लेट के लिए प्लेसमेंट यहाँ पे दी गई है। प्लस यहाँ पे आप देखेंगे तो एक बड़ा सा क्रोम जिस पे लिखा गया है Urban Cruiser. उसके ऊपर आएंगे तो Toyota की बैजिंग कर दी गई है और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा वाइपर, डीफॉगर, वॉशर की प्लेसमेंट यहाँ पे और ये आप देख सकते हैं तो हाई माउंट स्टॉप लैम्प दिया गया है। उसके अलावा रूफ पूरी पियानो ब्लैक में फिनिश्ड है और यहाँ पे प्लेसमेंट है एंटेना की। अब आ जाते हैं इसके टेल लैम्प्स की तरफ। तो दोस्तों टेल लैम्प्स इसके रात में काफ़ी अच्छे लगते हैं। ज़रूर दोबारा से कहना चाहूँगा नाइट ड्राइव रिव्यू इसका ज़रूर देखिएगा। ये पूरा सराउंड आपको एलईडीज़ में देखने को मिलेगा और इसका रिवर्स लैम्प और इंडिकेटर्स ये दोनों ही पार्ट हेलोजन्स के अंदर हैं। नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पे अगेन रिफ्लेक्टर्स की फिनिश कर दी गई है। चलिए अब बात कर लेते हैं इसकी बूट स्पेस की और देखते हैं आखिर बूट में कितना स्पेस रखा गया है Toyota Urban Cruiser के अंदर। सबसे पहले बात करते हैं रिक्वेस्ट सेंसर की। तो दोस्तों यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर आप देख सकते हैं, ये जो बड़े साइज़ का है यहाँ पे ये रिक्वेस्ट सेंसर लगाया गया है। उसके अलावा ये जो छोटा बटन आप देख पा रहे हैं इससे आप अपनी गाड़ी लॉक अनलॉक भी कर सकते हैं बूट से ही। उसके अलावा कैमरा की प्लेसमेंट यहाँ पे करी गई है। और अब चलते हैं बूट सेक्शन के अंदर।
तो दोस्तों सबसे पहले आप देखेंगे राइट साइड की तरफ, तो यहाँ पे आपको एक पावर सॉकेट और एक बूट लैम्प देखने को मिल जाएगा। उसके अलावा बूट कैपेसिटी की बात करें तो 328 लीटर्स की बूट स्पेस है। दोस्तों इसकी पार्सल ट्रे मुझे काफ़ी अच्छी लगी, आप देख सकते हैं ये फोल्ड हो जाती है और आप चाहें तो इसे हटा भी सकते हैं अपनी इच्छा अनुसार। नीचे आ जाते हैं स्पेयर व्हील की तरफ। तो दोस्तों स्पेयर व्हील स्टील व्हील रखा गया है, टूल किट ट्रायंगल और साथ में टायर साइज़ की बात करें तो two one five sixty R sixteen का टायर साइज़ यहाँ पे दिया गया है। अब दोस्तों इसके बूट में एक बहुत ही प्रैक्टिकल जगह, यहाँ साइड में आप देखेंगे तो आप कोई भी अपना छोटा मोटा सामान यहाँ पे प्लेस कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे एक हुक भी आपको प्रोवाइड करा दिया गया है। बात करते हैं रेयर सीट की, तो आप देख सकते हैं ये सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट सीट्स हैं और इनका एक्सेस आप यहाँ से कुछ इस तरीके से ले सकते हैं। ये आप देख सकते हैं सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट कर सकते हैं आप इन सीट्स को, और कोई बड़ा सामान रखना चाहें तो इजीली रख सकते हैं। आ जाते हैं ऊपर की तरफ। तो दोस्तों वैसे इनसाइड में भी अगर आप यहाँ पे नोट करेंगे तो डुअल टोन थीम ही फॉलो किया गया है, जो कि एक काफ़ी अच्छी अटेंशन टू डिटेल है। ये पार्ट गाड़ी का ब्लैक है और ये पार्ट ब्राउन रखा गया है। बात करते हैं ओपन वायर्स की, तो कुछ भी नहीं है यहाँ पे, प्रॉपर कवरिंग कर दी गई है और यहाँ पे जगह दी गई है जहाँ से पकड़ के आप अपने बूट को क्लोज कर सकते हैं कुछ इस तरह से। चलिए दोस्तों आपको दिखा दिया है एक्सटीरियर का एक आउटलुक। अब बात कर लेते हैं इसके प्राइस, वेरिएंट और इंजन की। तो दोस्तों ये गाड़ी आपको मिलती है eleven lakh fifty eight thousand एक शोरूम के प्राइस में, और ये जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ये Urban Cruiser का सबसे महंगा वेरिएंट है, प्रीमियम ऑटोमेटिक। अब लेके आ जाते हैं आपको इंजन बे की तरफ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं टिपिकल 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन जो कि मारुति और Toyota की इन गाड़ियों के अंदर आता है। दोस्तों नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन है और ये इंजन आपको प्रोवाइड कराता है 105 PS की पावर और साथ ही में 138 एन एम का टॉर्क। पैकेजिंग वगैरह आप देख सकते हैं। प्लस अगर इंसुलेशन की बात करी जाए तो ऊपर आएंगे तो यहाँ पे भी प्रॉपर इंसुलेशन करी गई है, और इवन अगर आप इनसाइड में बॉडी केबिन की तरफ देखेंगे तो वहाँ पे भी पूरी इंसुलेशन कर दी गई है। दोस्तों एन वी एच लेवल्स के मामले में गाड़ी वाकई काफ़ी अच्छी रखी गई है और इस चीज़ का एहसास आपको कराएंगे अपने ड्राइव रिव्यू के अंदर। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं अब इंटीरियर की बात। तो इंटीरियर में सबसे पहले दिखाते हैं आपको ड्राइवर साइड डोर पैनल। ऊपर से शुरू करते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे ट्वीटर की प्लेसमेंट आपको मिलेगी। नीचे की तरफ आ जाते हैं तो यहाँ पे टेक्सचर्ड प्लास्टिक आपको देखने को मिलेगा। उसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं तो क्रोम में डोर हैंडल दिया गया है इनसाइड। उसके अलावा एक टेक्सचर सा दिया गया है सिल्वर के अंदर इस पार्ट के अंदर, हालांकि ये पार्ट ऑफ प्लास्टिक ही है। यहाँ पे आप देखेंगे तो ब्राउन कलर के फैब्रिक का यूसेज है। चार पावर विंडोज़ दी गई हैं और ड्राइवर साइड ऑटो फंक्शन है। उसके अलावा लॉक अनलॉक और विंडो लॉक के बटन्स यहाँ दे दिए गए हैं।
नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे स्पीकर की प्लेसमेंट दे दी गई है। उसके अलावा यहाँ पे आपको मिलेगा एक वन लीटर का बॉटल होल्डर, जिसमें आप इजीली अपनी बॉटल प्लेस कर सकते हैं कुछ इस तरह से। उसके अलावा यहाँ पे एक और कबी होल दिया गया है, जो कि एक काफ़ी अच्छी स्पेसिंग बन जाती है कोई भी चीज़ रखने के हिसाब से। अब आपको ले आते हैं इंटीरियर की तरफ। तो सबसे पहले आप देखेंगे एसी वेंट के सराउंड में आपको पियानो ब्लैक का टच देखने को मिलेगा। नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पे प्लेसमेंट है स्टार्ट स्टॉप बटन की। ऑटो ऑफ यानी कि जो smart hybrid system Maruti provide कराता है वो आपका इस बटन के थ्रू ऑपरेट होगा। आपके mirrors auto folding, electric folding और इलेक्ट्रिक एडजस्टमेंट के साथ मिल रहे हैं, तो वो आप इससे यूज़ कर सकते हैं। और फोल्डिंग के लिए ये बटन दिया गया है। हेडलैम्प लेवलर आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। और ये एक छोटा सा कबी होल दिया गया है जहाँ पे आप अपना कोई भी छोटा मोटा सामान कुछ इस तरीके से रख सकते हैं। अब आपको दिखा देता हूँ इसकी की। तो की कुछ इस तरह से मिलेगी, ऊपर Toyota का लोगो, लॉक अनलॉक के बटन्स और बैक से कुछ ऐसी दिखाई देती है। बाकी कुछ इस तरह से आप अपनी फ़िज़िकल की का एक्सेस भी ले सकते हैं। चलिए की को बंद कर देते हैं और नीचे आ जाते हैं। तो यहाँ से आप अपने हुड का एक्सेस लेंगे और ब्रेक पेडल, एक्सेलरेटर और यहाँ पे आपको लेफ़्ट साइड में डेड पेडल की प्लेसमेंट भी देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आएंगे तो फ्यूल फिलर कैप का एक्सेस आप यहाँ से ले सकते हैं। और ये जो Urban Cruiser की मैटिंग आप देख पा रहे हैं ये आपको पार्ट ऑफ एक्सेसरीज़ में देखने को मिलती है। बाकी सीट की बात करें तो सीट में हाइट एडजस्टमेंट और रिक्लाइन वगैरह दे दिया गया है। सारी सीट्स आपको मैनुअल एडजस्टमेंट के साथ ही देखने को मिलती हैं। स्टीयरिंग की तरफ आ जाते हैं तो यहाँ पे आपको सिर्फ टिल्ट एडजस्टमेंट देखने को मिलेगी, कोई भी टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट का स्कोप यहाँ पे नहीं दिया गया। तो स्टीयरिंग आप देखेंगे तो लेदर रैप्ड स्टीयरिंग व्हील दिया गया है आपको। सेंटर में Toyota की बैजिंग, एयर बैग की प्लेसमेंट कर दी गई है। सराउंड्स में आप देखेंगे तो तीनों ही जगह हल्का सा क्रोम का टच मिलेगा। थ्री स्पोक स्टीयरिंग व्हील है जिसमें लेफ्ट साइड में आपको मिलेंगे मीडिया रिलेटेड कंट्रोल्स। अभी म्यूज़िक सिस्टम की बात भी करेंगे और राइट साइड में आपको मिलेगा क्रूज़ कंट्रोल। स्पीडोमीटर की तरफ आ जाते हैं तो स्पीडोमीटर आपका कुछ इस तरह से दिखाई देगा, ये आप देख सकते हैं, और सारी वार्निंग लाइट्स वगैरह आपके सामने है। उसके अलावा बात करते हैं मीटर की कुछ डिटेल्स की। तो यहाँ पे आप देखेंगे आरपीएम मीटर दिया गया, राइट साइड में आपको मिलेगा स्पीडोमीटर और सेंटर में देखने को मिलेगी एक स्मॉल एमआईडी। अब एमआईडी के अंदर क्या-क्या फंक्शंस हैं आपको दिखा देते हैं। तो ये आप देखेंगे रेंज आपको दिखा रहा है, उसके अलावा कितनी फ्यूल एफिशिएंसी आपकी गाड़ी दे रही है ये आपको दिखाएगा सिर्फ वाइल ड्राइविंग। उसके अलावा ये आप देख सकते हैं तो एवरेज आपको एस्टिमेटेड एवरेज यहाँ पे ज़रूर दिखा देगा, बट इंस्टेंटेनियस फ्यूल इकोनॉमी जो दिखाता है वो सिर्फ वाइल ड्राइविंग दिखाई देगी। और वापस से आ गए हैं रेंज की तरफ। यहाँ पे दो बटन्स दिए गए हैं टॉगल करने के लिए और लेफ़्ट साइड वाले बटन से आप ट्रिप बी और ट्रिप ए को एडजस्ट कर सकते हैं ईजीली। चलिए ये तो बात हो गई एमआईडी की। अब आपको दिखा देता हूँ पूरे डैशबोर्ड का एक लुक। तो कुछ इस तरह से पूरा डैशबोर्ड दिखाई देता है। ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखिएगा कि आपको कैसा लगता है ये डैशबोर्ड लेआउट।
सेंटर की तरफ आ जाते हैं तो यहाँ पे आपको एक hazard lamp switch, dual AC vents और एक सेवन इंच का टच स्क्रीन सिस्टम दिया गया है। यहाँ पे आपको कोई भी फिजिकल कंट्रोल्स नहीं दिए गए हैं, जो कि एक कॉन मैं मानूंगा इस गाड़ी का। हालांकि यहाँ पे आपको टच बेस्ड कंट्रोल्स प्रोवाइड करा दिए गए हैं। बाकी सराउंड अगर आप देखेंगे तो पूरी पियानो ब्लैक में सराउंड दे दी गई है। नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल दे दिया गया है। उसके अलावा यहाँ पे आपको यूएसबी सॉकेट, पावर सॉकेट और एक थोड़ा सा कबी होल देखने को मिल जाएगा। प्लस इसके अंदर आपको मिलता है एक फोर स्पीड का ऑटोमेटिक गियर बॉक्स। दोस्तों यहाँ पे आपको पार्किंग, रिवर्स, न्यूट्रल, ड्राइव, उसके अलावा सेकंड गियर और लोड या लो मोड जिसे बोलते हैं वो भी प्रोवाइड करा दिया गया है शिफ्ट लॉक के साथ। और बात करते हैं बाकी चीज़ों की, तो ये आप देख सकते हैं सेंटर में आपको ट्विन कप होल्डर्स, एक छोटा सा कबी होल, हैंड ब्रेक प्रोवाइड करा दी गई है। और उसके अलावा आर्मरेस्ट की तरफ जाते हैं तो स्लाइडिंग फंक्शन के साथ ये आर्मरेस्ट आपको देखने को मिल रहा है और इसके अंदर भी थोड़ी सी स्टोरेज आपको देखने को मिल जाती है। चलिए अब दिखाते हैं आपको सीट फैब्रिक। तो कुछ इस तरह से ब्राउन फिनिश में आपको सीट फैब्रिक देखने को मिलेगा और फ्रंट में एडजस्टेबल हेडरेस्ट दे दिए गए हैं। प्लस आपकी जो सीट बेल्ट्स हैं वो भी हाइट एडजस्टमेंट के साथ आती हैं। पैसेंजर डोर बिल्कुल सिमिलर दिखाई देगा। आ जाते हैं पैसेंजर साइड डैशबोर्ड या ग्लव बॉक्स की तरफ बेसिकली। तो ऊपर आपको एक छोटा सा ग्लव बॉक्स देखने को मिलेगा। यहाँ पे टेक्सचर्ड प्लास्टिक फिनिश और नीचे एक छोटा सा ग्लव बॉक्स और देखने को मिल जाता है। चलिए इन्हें बंद कर देते हैं। ऊपर की तरफ आते हैं तो दोस्तों यहाँ पे मिरर और लाइट के साथ में आपको प्रोवाइड कराया गया है सनशेड और ड्राइवर साइड सिर्फ आपको देखने को मिलेगा एक टिकट होल्डर। सेंटर कंसोल की बात करें तो यहाँ पे आपको लाइट के बटन्स, दो लाइट्स दे दी गई हैं। उसके अलावा यहाँ आप देख सकते हैं एक सनग्लास होल्डर और ऑटो डिमिंग आईआरवीएम आपको दे दिया गया है, आप देख सकते हैं। चलिए दोस्तों अब आपको दिखाते हैं टच स्क्रीन के कुछ ऑप्शंस। तो यहाँ पे आपको एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले देखने को मिल जाता है। उसके अलावा यहाँ आप देखेंगे तो टच बेस्ड कंट्रोल्स हैं और टच रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा लगा मेरे को इस सिस्टम का। ओवरऑल सभी बेसिक फीचर्स के साथ ही आता है और आप चाहें तो कुछ इस तरह से इसे ऑफ भी कर सकते हैं। होम स्क्रीन कुछ ऐसी दिखाई देती है। रिवर्स कैमरा की क्वालिटी की बात कर लेते हैं तो ये आप देखेंगे, मैं ये कह सकता हूँ सेटिस्फैक्ट्री क्वालिटी है, कोई बहुत अच्छी क्वालिटी का यूज़ यहाँ पे नहीं किया गया है। बाकी दोस्तों एक चीज़ ज़रूर मिस कर रहा हूँ यहाँ पे, अगर फिजिकल कंट्रोल्स दे दिए जाते तो काफ़ी बेहतर रिस्पॉन्स यहाँ पे देखने को मिल सकता था। बाकी यहाँ पे आप देखेंगे तो आपके फॉग लैम्प के कंट्रोल्स यहीं पे दे दिए गए हैं, हेडलैम्प से रिलेटेड कंट्रोल्स भी यहीं हैं और ऑटो हेडलैम्प्स का फंक्शन है। साथ ही आप देखेंगे तो ऑटो वाइपर्स या रेन सेंसिंग वाइपर्स जिन्हें बोलते हैं वो भी यहाँ पे प्रोवाइड करा दिए गए हैं। अब दोस्तों म्यूज़िक सिस्टम से रिलेटेड कंट्रोल्स ये हैं, बट आप सोच रहे होंगे कॉलिंग कंट्रोल्स क्या हैं, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो कॉलिंग कंट्रोल्स यहाँ पे आपको दे दिए गए हैं।
चलिए दोस्तों, ये तो बात हो गई फ्रंट लुक्स की, फ्रंट इंटीरियर फीचर्स की। अब चलते हैं रेयर स्पेस की तरफ। चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं स्पेसिंग की। तो हेड रूम यहाँ पे मेरे को काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है, अराउंड पाँच इंच का। और लेग रूम की तरफ आ, आ जाते हैं तो अराउंड दो इंच का लेग रूम यहाँ पे देखने को मिल रहा है। बाकी पेडल्स की प्लेसमेंट काफ़ी अच्छी है। मेरी हाइट आप जानते हैं फाइव टेन के अराउंड मेरी हाइट है और मेरे आ, मेरे हिसाब से ड्राइवर सीट एडजस्ट करी गई है। तो अब चलते हैं रेयर सीट स्पेस की तरफ और वहाँ देखते हैं क्या कुछ चीज़ें प्रोवाइड करा दी गई हैं। तो दोस्तों पहली ऑब्जर्वेशन तो इनग्रेस काफ़ी इजी था। हेड रूम थोड़ा कम हो चुका है अराउंड तीन इंच, लेग रूम भी थोड़ा बढ़ चुका है अराउंड तीन इंच। फीचर्स की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे एक हुक की प्लेसमेंट है, सीट बैक में पॉकेट दे दी गई है। और बाहर आ जाते हैं डोर पैनल की तरफ तो same textured plastic, silver finish, inside door handles chrome के अंदर और power window switch plus bottle holders दे दिए गए हैं और स्पीकर्स की प्लेसमेंट यहाँ पे कर दी गई है। उसके अलावा बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे arm rest with twin cup holders दे दिया गया है, ये आप देख सकते हैं। और इसकी तरफ आते हैं अपने तो यहाँ पे आपको grab handle with coat hook दे दिया गया है और सेंटर के अंदर एक केबिन लैम्प भी आपको देखने को मिल जाता है। रेयर में कुछ इतनी ही चीज़ें प्रोवाइडेड है, कोई रेयर एसी वेंट्स या चार्जिंग सॉकेट यहाँ पे प्रोवाइडेड नहीं है। चलिए अब बात करते हैं अपने वर्डिक्ट की। तो दोस्तों देखा आपने एक डिटेल्ड वॉक अराउंड Toyota की Urban Cruiser का। दोस्तों ये top end variant premium automatic मैं आपको दिखा रहा हूँ और कैसे लगी आपको गाड़ी, कैसे लगे आपको फीचर्स, ज़रूर लिखिएगा कमेंट सेक्शन के अंदर। प्राइस मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी की कुछ और चीज़ों की। तो दोस्तों Toyota के लाइनअप में ये ओनली सब फोर मीटर एसयूवी है और Toyota के लाइनअप की सबसे छोटी एसयूवी भी इसे बोला जा सकता है। बात कर लेते हैं इसकी कुछ मेन पॉइंट्स की। तो सेफ्टी के मामले में ये गाड़ी फोर स्टार रेटिंग के साथ आती है और 1130 केजीज़ का इसका कर्व वेट है। दोस्तों एसयूवी की एक जो इम्पोर्टेंट बात होती है वो होती है इसकी ग्राउंड क्लियरेंस। तो ग्राउंड क्लियरेंस के मामले में भी गाड़ी काफ़ी अच्छी है, 198 mm की ग्राउंड क्लियरेंस के साथ ये आती है। दोस्तों बहुत ही जल्दी Brezza का भी और Urban Cruiser का भी एक अपडेट ड्यू है, तो उस अपडेट के बाद एक्सपेक्टेशन है कि इन दोनों ही गाड़ियों के अंदर सीएनजी भी आ जाएगी। कैसा लगा आपको आज का अपडेट ज़रूर लिखिएगा कमेंट्स में। बाकी आज के वीडियो में बस इतना ही। सीट बेल्ट लगाए रखें और अपना ध्यान रखें। धन्यवाद।